Hello friends, beginnerbox 11 magneticeffectsofcurrent and magnetism NEET के इस Question में हमें दिया गया है a short bar magnet placed on the table along the north south north south line. Its north pole is directed towards geographic north, then location of neutral point is. तो अगर आपने मेरा क्विक रिवीजन वीडियो देखा है इस एक्सरसाइज का तो आपको इस Question के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हमने जब यहाँ नॉर्थ और साउथ के अलोंग अपने शॉर्ट बार मैग्नेट को रखा इस तरीके से कि हमारा जो नॉर्थ था बार मैग्नेट का वो ज्योग्राफिक नॉर्थ की ही डायरेक्शन में था, तो हमें न्यूट्रल पॉइंट कहाँ मिले? न्यूट्रल पॉइंट हमें मिले ईस्ट और वेस्ट की डायरेक्शन में। तो हमें ईस्ट और वेस्ट कौन से ऑप्शन में दिया है? सी ऑप्शन दिया है ईस्ट और डी ऑप्शन दिया है वेस्ट। सॉरी, यहाँ पे ये ऑप्शंस नहीं है, ऑप्शंस तो आपके कॉम्बिनेशन है। तो कौन सा ऑप्शन है जिसमें सी और डी दोनों चॉइसेस को इंक्लूड किया गया है? सेकंड। तो इस Question के लिए हमारा आंसर होगा हमारा second option. Beginnerbox solution के वीडियोस के साथ ही मैं आपको क्विक रिवीजन वीडियोस भी पोस्ट कर रहा हूं मेरे इसी चैनल पे, और मेरे हर beginnerbox के सोल्यूशन वीडियोस से पहले वो पोस्ट किया जाएगा, जिसका पर्पस आपको एक तरीके से beginnerbox को अटेम्प्ट करने के लिए तैयार करना है और आपके beginnerbox से पहले की जो थ्योरी पार्ट है उसको कवर करना है। तो प्लीज़ अगर आपको beginnerbox को करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो क्विक रिवीजन एक्सरसाइज वीडियो देखना ना भूलें। So for that you have to like, share and subscribe my channel. Don't forget to press bell icon for notifications. और अगर आपको मेरे क्विक रिवीजन एक्सरसाइज या मेरा कंटेंट टेक्स्ट फॉर्मेट में चाहिए तो वो मेरे ब्लॉग पर अवेलेबल है, Question Nahi Banta blogspot dot com. अगर आप मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे मेल आईडी पे मेल कर सकते हैं। यही कंटेंट मैं फेसबुक पेज पर भी Question Nahi Banta पर पोस्ट करूंगा और इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं।